हेलो गाइस, स्वागत करते हैं आपके अपने चैनल आशु ब्लॉग पे। तो गाइस, आप सभी लोग जानते हैं कि आज छठ का पर्व है, तो मेरी तरफ से आप सभी लोगों को Chhath Puja की ढेर सारी शुभकामनाएं एवं बधाइयाँ। सो गाइस, हम लोग आ चुके हैं barhaj के सरयू घाट पे और आप लोग सामने देख सकते हैं कि कितना अद्भुत नज़ारा है। सूर्य अस्त होने वाला ही है कुछ समय में और धीरे धीरे लोग आ रहे हैं, तमाम लोग। ये जो छठ त्यौहार है ये Bihar से स्टार्ट हुआ था और अब धीरे धीरे पूरे भारत में फैल चुका है। और जो कि हम लोग पूर्वांचल में रहने वाले हैं, deoria डिस्ट्रिक्ट पड़ता है, तो ये यहाँ पे बहुत ही फेमस तरीके से मनाया जाता है पूर्वांचल में और Bihar में। अब तो धीरे धीरे पूरे ऑल ओवर इंडिया में फैल चुका है ये त्यौहार। बहुत ही हिंदू धर्म के आस्था का पर्व माना जाता है और इसमें शाम को सूर्य देव की पूजा की जाती है और सुबह में भी अगले दिन जब सूर्य उदय होता है तो उस समय सूर्य की पूजा की जाती है और बहुत ही अच्छा त्यौहार माना जाता है। इसमें इस पर्व में महिला और पुरुष दोनों लोग व्रत रहते हैं। और आप लोग सामने देख सकते हैं गन्ने का पेड़ लगाया गया है। गन्ना और तमाम जो फल फ्रूट होते हैं उन सब सारी चीज़ों को लाया जाता है प्रसाद के रूप में और बहुत ही कठिन त्यौहार माना जाता है। इस त्यौहार में जो लोग व्रत रहते हैं वो बिना अन्य पानी के ही व्रत रहना पड़ता है और बहुत ही कठिन त्यौहार माना जाता है। ये Bihar से इस त्यौहार की उत्पत्ति हुई थी, अब तो पूरे धीरे धीरे पूरे ऑल ओवर भारत में फैल चुका है। आप लोग सामने देख सकते हैं कि कितनी अच्छी लाइटिंग की व्यवस्था की गई है। धीरे धीरे लोग आ रहे हैं। ये barhaj का सरयू घाट है और यहाँ के जो नगर पालिका अध्यक्ष हैं मौजूदा, उनके द्वारा अच्छी व्यवस्था कराई गई है, लाइटिंग वगैरह की व्यवस्था की गई है। आप लोग सामने देख सकते हैं तमाम लोग आ रहे हैं धीरे धीरे। सो गाइस, आइए और अंदर आगे एक्सप्लोर करते हैं और देखते हैं अंदर का बीप्स वगैरह कैसा है। काफ़ी सुंदर नज़ारा लग रहा है। ये त्यौहार दिवाली के छठे दिन मनाया जाता है, शाम को मनाया जाता है और सुबह में मनाया जाता है। इस त्यौहार में सुबह का जो होता है वो अर्घ देने के बाद, सूर्य देवता को जल देने के बाद ही इस त्यौहार की समाप्ति हो जाती है। ये त्यौहार Bihar में बहुत ही प्रचलित है और अब तो पूरे भारत में फैल चुका। सो दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। video कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, अपना फीडबैक दें। अगर video अच्छी लगी हो तो लाइक करें, चैनल पे अगर नए हो तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें ताकि कोई भी नई video आए तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए और आप video देख सकें।